Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, LT में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। दोस्तों, यह सीरीज नंबर 70 है। एंड दोस्तों, यदि आप इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उन सभी को वॉच करके आप अपनी प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सीरीज दिए जा रहे हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन है, बाधा दौड़ में बाधाओं की संख्या होती है। जैसे कि दोस्तों बाधा दौड़े 110 मीटर पुरुष के लिए, 100 मीटर महिला के लिए, एक सौ चार सौ मीटर पुरुष या महिला के लिए होता है। उन सभी में बाधाओं की संख्या 10 होती है, सभी में 10-10 बाधाएं होती हैं। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 400 मीटर महिला बाधा दौड़ में बाधाओं की ऊंचाई होती है। तो 400 मीटर महिला बाधा दौड़ में कितनी ऊंचाई होती है? 0.762 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 110 मीटर बाधा दौड़ में बाधा की ऊंचाई निम्न में से कितना होता है? तो 110 मीटर बाधा दौड़ जो पुरुषों का होता है, इसमें बाधा की ऊंचाई होती है एक दशमलव जीरो छः सात मीटर, एक दशमलव जीरो छः सात मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरुष 110 मीटर बाधा दौड़ के लिए बाधाओं की ऊंचाई होती है। दोस्तों एक दशमलव जीरो छः सात मीटर होता है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। एंड दोस्तों यहीं पे आपका महिला बाधा दौड़ का 100 मीटर का जीरो दशमलव आठ चार मीटर होता है और पुरुष बाधा दौड़ का 400 मीटर के लिए जीरो दशमलव नौ एक चार मीटर होता है। एंड महिला के लिए 400 मीटर में जीरो दशमलव सात छः दो मीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 110 मीटर हर्डल दौड़ में प्रारंभ रेखा से प्रथम हर्डल की दूरी होती है। तो 110 मीटर हर्डल में प्रारंभ रेखा से प्रथम हर्डल की दूरी कितनी होती है? तेरह दशमलव सात दो होता है। दोस्तों यहाँ पे तेरह दशमलव सात तीन दिया है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। दोस्तों बाधा दौड़ के बारे में सभी टॉपिक्स जितने भी क्वेश्चन उससे पूछे जाते हैं उसके बारे में वीडियो अपलोड कर दी हूँ, उस वीडियो को आप जाके देख लीजिए, सभी क्वेश्चंस आपको वहां से मिल जाएंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, 110 मीटर बाधा दौड़ में बाधा की ऊंचाई कितनी होती है? तो दो तीन बार एक क्वेश्चन रिपीट हो गया। ऑप्शन नंबर डी एक दशमलव जीरो सात मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 100 मीटर महिला बाधा दौड़ की ऊंचाई होती है। तो 100 मीटर महिला बाधा दौड़ की ऊंचाई कितनी होती है? जीरो दशमलव आठ चार metre. Option number B correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 400 मीटर बाधा दौड़ में अंतिम बाधा से समाप्ति रेखा की दूरी होती है। तो दोस्तों 400 मीटर महिला पुरुष दोनों के लिए अंतिम बाधा से समाप्ति रेखा की दूरी जो होती है वो 40 मीटर होती है, महिला और पुरुष दोनों के लिए। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्णम मल्लेश्वरी वेट लिफ्टर किस राज्य की हैं? तो ये कहाँ से बिलोंग कर?
आंध्र प्रदेश से।
यह कर्णम मल्लेश्वरी आंध्र प्रदेश राज्य की एथलीट खिलाड़ी हैं। वे ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी हैं 2000 सिडनी ओलंपिक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिक फॉसबरी जिनके नाम पर ऊंची कूद के खेल में फॉसबरी फ्लॉप तकनीक का नाम रखा गया है, किस देश के खिलाड़ी हैं? तो ये किस देश के खिलाड़ी हैं डिक फॉसबरी? अमेरिका के खिलाड़ी हैं। और ये इन्होंने 1968 के मैक्सिको सिटी ओलंपिक में इसकी खोज की थी, डिक फॉसबरी स्टाइल की, जो ऊंची कूद में कूद की एक आधुनिक स्टाइल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फासबरी फ्लॉप शब्द किस एथलीट एथलेटिक्स स्पर्धा से जुड़ा हुआ है? तो किससे जुड़ा हुआ है? ऊंची कूद से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एथलेटिक्स में सिंथेटिक ट्रैक का पहली बार प्रयोग कब किया गया? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, 1968 मैक्सिको ओलंपिक में सबसे पहले सिंथेटिक ट्रैक का प्रयोग किया गया और इस सिंथेटिक ट्रैक को टार्टन ट्रैक भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रैक इवेंट्स में विश्व रिकॉर्ड पर विचार करने से पहले कितने टाइम कीपर्स को प्रदर्शन की जांच करनी चाहिए? तो कितने टाइम कीपर्स को प्रदर्शन की जांच करनी चाहिए? तीन। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा। ट्रैक इवेंट्स में विश्व रिकॉर्ड पर विचार करने से पहले यहाँ पे तीन टाइम कीपर्स उस पर जांच करेंगे। ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेकाथलॉन एथलेटिक्स में स्पर्धाओं की एक संयुक्त स्पर्धा है, इसमें कितने ट्रैक और कितने फील्ड इवेंट होते हैं? तो दोस्तों जैसा कि डेकाथलॉन में दस इवेंट्स होते हैं, दो दिन में संपन्न किया जाता है। इसमें चार ट्रैक एंड छः फील्ड इवेंट्स होते हैं। फील्ड इवेंट्स ज़्यादा होते हैं, ये ध्यान में रखिएगा, तो आप सही आंसर टिक करेंगे। तो चार ट्रैक एंड छः फील्ड इवेंट्स होते हैं, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। जैसा कि दोस्तों कंबाइंड इवेंट्स के चारों events decathlon, heptathlon, pentathlon and triathlon के बारे में मैं डिटेल में वीडियो बनाई हूँ। उस वीडियो को देखने के बाद आप इन चारों को कभी नहीं भूल सकते, एक गारंटी है, क्योंकि चारों के बारे में मैं एक ट्रिक के साथ एक ऐसा ट्रिक बताई हूँ कि आप कभी नहीं भूलेंगे। तो दोस्तों उस वीडियो को जाकर के वॉच कर लीजिए, जिससे आपको ये हमेशा के लिए याद हो जाएगा। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन डेकाथलॉन के बारे में सही है? लंबी कूद पहले दिन की दूसरी प्रतियोगिता है। जैसा कि दोस्तों डेकाथलॉन में पहले दिन सौ मीटर दौड़ इस सीक्वेंस में होता है, आपको सीक्वेंस में याद करना जरूरी होता है। तो मैं ट्रिक बाई बताई हूँ उस वीडियो में, उसको देखेंगे तो आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा। तो प्रथम दिन सौ मीटर दौड़, लंबी कूद, शॉर्ट पुट, ऊंची कूद, चार सौ मीटर दौड़ होता है। तो यहाँ पे क्या बोला है कि कौन डेकाथलॉन के बारे में सही है? तो यहाँ पे दो ऑप्शन सही है दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी जैसे कि एक और तीन, लंबी कूद पहले दिन की दूसरी प्रतियोगिता है एंड एक सौ दस मीटर बाधा दौड़ दूसरे दिन की पहली प्रतियोगिता है। तो दूसरे दिन की प्रतियोगिता कहाँ से शुरू होती है? एक सौ दस मीटर बाधा दौड़ से, फिर डिस्कस थ्रो, फिर पोल वॉल्ट, फिर जेवलिन थ्रो, फिर एक सौ, फिर पंद्रह सौ मीटर दौड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेकाथलॉन में कुछ कुल कितने फील्ड इवेंट्स होते हैं? तो कुल कितने फील्ड इवेंट्स होते हैं? छह फील्ड इवेंट होते हैं। और वहीं पे ट्रैक इवेंट्स पूछ देगा तो कितना होगा? चार। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा इवेंट डेकाथलॉन में सम्मिलित नहीं है? तो कौन सा नहीं है? आठ सौ मीटर दौड़। आठ सौ मीटर दौड़ जो है हेप्टाथलॉन के दूसरे दिन की लास्ट प्रतियोगिता है, ये डेकाथलॉन में सम्मिलित नहीं है। जबकि सौ मीटर दौड़, जेवलिन थ्रो, लंबी कूद सम्मिलित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेकाथलॉन के खेल में अंतिम स्पर्धा हमेशा होती है। तो दोस्तों अंतिम स्पर्धा हमेशा 1500 मीटर दौड़ होता है डेकाथलॉन में, और सबसे शुरू में कौन होता है? 100 मीटर दौड़। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो दिनों तक चलने वाली पुरुष डेकाथलॉन प्रतियोगिता में एथलेटिक्स की कौन सी स्पर्धा पहले दिन आयोजित की जाती है? तो यहाँ पे कौन से पहले दिन आयोजित की जाती है? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, गोला फेंक एंड चक्का फेंक, पोल वाल्ट, 1500 मीटर दौड़ ये दूसरे दिन की प्रतियोगिता में होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेकाथलॉन में कितनी प्रतियोगिताएं यानी इवेंट्स होती हैं? तो 10 प्रतियोगिताएं होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेप्टाथलॉन में कितने इवेंट्स होते हैं? तो हेप्टाथलॉन में 7 इवेंट्स होते हैं। पहले दिन 4 इवेंट, दूसरे दिन 3 इवेंट। इसमें 3 ट्रैक व 4 फील्ड इवेंट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा इवेंट हेप्टाथलॉन में शामिल नहीं है? तो दोस्तों हेप्टाथलॉन में कुल 7 इवेंट्स होते हैं, 3 ट्रैक व 4 फील्ड इवेंट 2 दिनों में संपन्न होती है। पहले दिन में 4 इवेंट, दूसरे दिन में 3 इवेंट। पहले दिन में 4 इवेंट, 100 मीटर हर्डल्स, ऊंची कूद, गोला फेंक, 200 मीटर दौड़ एंड दूसरे दिन में 3 इवेंट्स, लंबी कूद, भाला फेंक एंड 800 मीटर दौड़ होता है। यहाँ पे क्या पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सा इवेंट हेप्टाथलॉन में सम्मिलित नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पे ऊंची कूद भी सम्मिलित है जो प्रथम दिन की दूसरी प्रतियोगिता है। 100 मीटर बाधा दौड़ भी सम्मिलित है जो प्रथम दिन की पहली प्रतियोगिता है। भाला फेंक भी सम्मिलित है जो दूसरे दिन की दूसरी प्रतियोगिता है, जबकि डिस्कस थ्रो यहाँ पे सम्मिलित नहीं है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हॉप स्टेप एवं जंप इवेंट अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है, इसको त्रिकूट यानी ट्रिपल जंप को hop step and jump event अन्य नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टीपल चेज स्पर्धा में 400 मीटर के ट्रैक में धावक को कितने राउंड दौड़ना होता है? तो स्टीपल चेज में धावक को 400 मीटर ट्रैक में साढ़े सात राउंड दौड़ना पड़ता है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। जैसा कि दोस्तों स्टीपल चेज यानी कि पानी बाधा दौड़ जो है 3000 मीटर का होता है। इसमें कुल 35 बाधाएं होती हैं।
यानी 28 बाधाएं और सात वाटर जंप होती हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टीपल चेज में जल जंपों की संख्या कितनी होती है? तो सात जल जंपें होती हैं और 28 बाधा कूद हर्डल जंप होता है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 3000 मीटर स्टीपल चेज दौड़ में कितनी बाधा कूद और कितने पानी कूद होती हैं? तो जैसा कि आपको सबको पता है 28 बाधाएं और 7 पानी कूद होती है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टीपल चेज दौड़ की मानक दूरी होती है, तो कितनी होती है होती है दोस्तों? 3000 मीटर। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। इसमें बाधा दौड़ एंड स्टीपल चेज दोनों से जितने भी क्वेश्चंस आए हुए थे, हेप्टाथलॉन, डेकाथलॉन, कंबाइंड इवेंट से, उन सभी क्वेश्चंस को रखा गया। एंड दोस्तों आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।